मानिय राष्ट्रपति महोदेया आपकी अनुमती हो तो कारेक्रम का शुभारंब करें शिरी गणेश प्रभाकर देवरुकर मल्खम प्रचिक्षक शिरी गणेश प्रभाकर देवरुकर ने 2023 में भूटान में आयोजित विश्व मल्खम चैंपियंशिप में स्वन्ट पदक जीतने वाले अक्षय प्रकाश और 2023 में भूटान में आयोजित विश्व मल्खम चैंपियंशिप में स्वन्ट पदक लेने वाले जहानवी सुरेश जैसे प्रमुक मल्खम खिलाडियों को प्रशिक्षित किया है शिरी गनेश प्रभाकर देवरुक कर को प्रशिक्षन में उनकी उपलब्धियों को मानेता देते हुए वर्ष 2023 के लिए द्रोणाचारे पुरसकार दिया जाता है शिरी गनेश प्रभाकर देवरुक कर अर्जुन पुरसकार 2023 शिरी ओजस प्रवीन देव तले तीर अंदाजी के उत्करश खिलाडी शिरी ओजस प्रवीन देव तले ने 2023 बर्लिन जर्मनी में आयोजित विश्व तीर अंदाजी चैंपियंशिप व्यक्तिगत में एक स्वन्ट पदक 2023 को हांगशू चीन में आयोजित उननीस फे एशियाई खेल 2022 व्यक्तिगत मिश्रत तीम पुरुष्ट तीम वाले तीन स्वन्ट पदक हासिल किये हैं शिरी ओजस प्रवीन देव तले को तीर अंदाजी में उनकी उपलब्धियों को मानेता प्रदान करते हुए वर्ष 2023 के लिए अर्जुन प्रसकार दिया जाता है शिरी ओजस प्रवीन देव तले सुष्री अधिती गोपीचन स्वामी तीर अंदाजी की उत्कृष्ट खिलाडी सुष्री अधिती गोपीचन स्वामी ने 2023 बर्लिन जर्मनी में आयोजित विश्व तीर अंदाजी चैंपियंशिप व्यक्तिगत और महला टीम में दो स्वाट पदक और पिछले वर्ष चीन में हुए 19 में एशियन गेम्स में व्यक्तिगत और महला टीम एक स्वाण और एक कास से पदक जीता सुश्री अधिती गोपीचन स्वामी को तीर अंदाजी में उनकी उपलब्धियों को मानेता देते हुए वर्ष 2023 के लिए आरजुन पुरसकार प्रदान किया जाता है सुश्री अधिती गोपीचन स्वामी कि अधिती गया है